सबको जय यीशु की। प्रभु यीशु क्रिस्त में प्यारे भाइयों बहनों, नव जीवन का संदेश इस शीर्षक के अंतर्गत प्रतिदिन का ईश्वर का जीवंत वचनों को सुनने के लिए, समझने के लिए, उन वचनों के अनुसार जीवन बिताने की शक्ति, सामर्थ्य, कृपा, अनुग्रह मांगने के लिए मैं आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत करता हूँ। आज अगस्त की तीन तारीख है, शनिवार है और आज के दिन में, आज के पहले पार्ट में और सुसमाचार में हम सबों को एक महत्वपूर्ण बात को समझने के लिए और उन बात को, उस बात को समझते हुए एक सुंदर सच्चाई का क्रिस्तीय जीवन बिताने के लिए प्रभु हम सबों को बुलाता है, निमंत्रण देता है। आज के पहले पार्ट में हम लोग सुनते हैं नबी एरेमियस के बारे में। नबी एरेमियस को ईश्वर का संदेश को लोगों तक पहुँचाने के लिए चुना गया था और ये उनकी जिम्मेदारी थी, ये उनका मिशन कार्य था, जिस कार्य को वो बखूबी कर रहे थे, निभा रहे थे। लेकिन लोग एरेमियस के द्वारा बताई हुई उस सच्चाई की बात को ना ही सुनना चाहते थे, ना ही समझना चाहते थे, ना ही ग्रहण करना चाहते थे। उसके विपरीत लोग एरेमियस के खिलाफ होते हैं, एरेमियस के खिलाफ षड्यंत्र रचते हैं। एरेमियस से, एरेमियस को ही उनके जीवन से, उनके उस समाज से, मोहल्ले से दूर करना चाहते हैं। इस प्रकार की मानसिकता हम लोग वहां पर देखते हैं। और आज के सुसमाचार में हम देखते हैं यूहन्ना बपतिस्ता जो सत्य को, सत्य को ग्रहण करने के लिए, लोगों को तैयार करने के लिए आया था और उस, उसने जब सत्य प्रकट किया, सत्य की बातें बताई, लोगों ने उस सत्य को ग्रहण नहीं किया, क्योंकि सत्य लोगों को कड़वा होता है। अंधकार में रहने वाले लोग उजाले को पसंद नहीं करते। लगभग ऐसी ही कुछ बात यूहन्ना बपतिस्ता के साथ होती है। राजा हेरोद जो एक प्रकार से अंधकार से संचालित था, अंधकार का उसके जीवन में बोलबाला था, और यूहन्ना बपतिस्ता क्रिस्त की ज्योति लेकर आया, क्रिस्त की शांति लेकर आया, क्रिस्त की सच्चाई को लेकर आया और उसने हेरोद के सामने, राजा हेरोद के सामने उस सच्चाई को प्रकट किया कि उसके जीवन में क्या सही है, क्या सही नहीं है। इस बात की घोषणा उसने की। जब उसने इस बात की घोषणा की आपके जीवन में क्या-क्या सही नहीं है, इस बात की घोषणा की, राजा हेरोद इस बात को ग्रहण के लिए, ग्रहण करने के लिए तैयार नहीं था। हालाँकि उनको मालूम था कि यूहन्ना बपतिस्ता एक संत आदमी है, उसको मालूम था, लेकिन फिर भी वो सच्चाई को ग्रहण करने के लिए ना ही तैयार था और ना ही उस सच्चाई के अनुसार जीवन बिताने के लिए तैयार था, क्योंकि राजा हेरोद सोचता था मैं राजा हूँ और मैं कुछ भी कर सकता हूँ, इस प्रकार की मानसिकता उसके अंदर थी। इस दो अलग-अलग प्रकार के प्रवेश, परिवेश हम देखते हैं, यो, यूहन्ना बपतिस्ता के साथ और नबी यिर्मयाह के साथ। और इसलिए आज के दिन में इस दोनों परिवेश को मद्देनजर रखते हुए हम लोग हमारे, हमारे वर्तमान परिवेश को देखें। हमारे वर्तमान परिवेश में क्या हो रहा है? क्या आज के दिन में कोई सच्चाई बोल के आसानी से जी सकता है? सच्चाई का जीवन जीते हुए आसानी से तरक्की कर सकता है? ये सब सवाल हम सबों को करने हैं। अगर नहीं कर सकता है तो हमें कैसे उस सच्चाई को आगे कैसे बढ़ाया जाए, सच्चाई के अनुसार कैसे जिया जाए, इस बात को भी हमें आज के दिन में सीखने की आवश्यकता है। आज के दिन में हम लोग देखते हैं लोग अंधकार के बजाय, लोग उजाले के बजाय अंधकार को अधिक पसंद करते हैं। हम लोग बाइबल में पढ़ते हैं प्रभु यीशु मसीह अपनों के बीच में आया, उनके अपनों ने उनको इसलिए नहीं अपनाया क्योंकि उनके कर्म बुरे थे। और वही बात यिर्मयाह के जमाने के लोग और यूहन्ना बपतिस्ता के जमाने के लोग ऐसे ही करते क्योंकि उनके कर्म बुरे थे, इसलिए उन्होंने उस सच्चाई को ग्रहण नहीं किया, सच्चाई को स्वीकार नहीं किया। अपनों के बीच में वह आया प्रभु यीशु, लेकिन उनके अपनों ने उनको नहीं अपनाया। अपनों ने इसलिए नहीं अपनाया क्योंकि सच्चाई को अपनाने का मतलब यह रहा कि उनके जीवन में किसी प्रकार की झूठी बात, अंधकार की बात, असत्य की बात नहीं रह सकती। इसलिए उन्होंने सोचा कि हम सच्चाई को ही टुकरा देते हैं। और वही बात राजा हेरोद ने और नबी यिर्मयाह के जमाने के लोग टुकराना चाहते थे कि सच्चाई को ही हम टुकरा दें। इस प्रकार का एक व्यवहार, इस प्रकार का व्यवहार हम देखते हैं। और आज के परिवेश में भी, आज के जमाने में भी हम यही देखते हैं, जो व्यक्ति न्याय के अनुसार चलता हो, सच्चाई के मार्ग पर चलता हो, ईमानदार हो, कर्मठ हो, किसी प्रकार की घूसखोरी नहीं लेता हो और मेहनत की कमाई खाता हो, एक ऐसा जीवन व्यतीत करने वाले व्यक्ति के विरोध खड़े होने के लिए हर कोई तैयार है। हर कोई व्यक्ति ऐसे व्यक्ति को बहुत जल्दी वहां से अलग कर देते हैं, यहाँ से वहां से उसको ट्रांसफर कर देते हैं। और इस प्रकार से क्योंकि लोग आज भी वही मानसिकता में जी रहे हैं, अंधकार में, असत्य में, अन्याय में, बेईमानी में रहना लोगों के लिए अधिक पसंद आता है सच्चाई के न्याय के मुकाबले। इसलिए हम सभी लोगों के लिए जो प्रभु के नाम से, प्रभु के नाम से, प्रभु के प्रचार प्रसार करने के लिए चुने गए हैं, प्रभु के नाम से गवाही बनने के लिए चुने गए हैं, प्रभु के नाम से प्रभु के साक्षी बनने के लिए चुने गए हैं, हम सबों के लिए चुनौती का विषय है। हर दिन हम सबों के लिए चुनौती का विषय है। ऐसे परिवेश में जहां अन्याय, आतंक, असत्य, अंधकार का बोलबाला है, ऐसे परिवेश में हम कैसे प्रभु की उस ज्योति के विश्वास के प्रेम के दिए को जलाए रख सकते हैं, इस बात की एक चुनौती हम सबों के लिए आज के दिन में दी गई है। इसलिए हम इस बात को समझें, यूहन्ना बपतिस्ता ने समझौता नहीं किया। यूहन्ना बपतिस्ता ने समझौता नहीं किया कि अगर मैं सच्चाई बोलूंगा मेरे जीवन, मेरे जीवन के लिए खतरा है, मे-, मेरा नुकसान हो सकता है। इस प्रकार से मालूम होते हुए भी उसने समझौता नहीं किया, बल्कि सच्चाई का सामना किया, सच्चाई को पेश किया, सच, सच बात उसने राजा के सामने रखी और सत्य, अ, जो बोलता है उसको, उसकी, अ, एक प्रकार की हम कह सकते हैं उसका एक नतीजा उसको बोल, भोगना पड़ सकता है। बिना कष्ट उठाए आज के परिवेश में सच्चाई को, न्याय को हम लोग सामने नहीं रख सकते हैं। जो सच बोलना चाहता है उसको कष्ट उठाने होंगे, उसको दिक्कतों का सामना करना होगा। यिर्मयाह को भी, नबी यिर्मयाह को दिक्कतों का सामना करना पड़ा। लोग उसके ऊपर उतारू हुए कि उसको मार डालने के लिए, उनको हटाने के लिए, लेकिन उसने उस सच्चाई को सामने रखते हुए, उसने सच्चाई को सामने रखते हुए उसी के अनुसार जीना पसंद किया। और इसका नतीजा क्या होता है इन द लॉन्ग रन, नतीजा क्या होता है? सच्चाई ही की जीत होती है, सच्चाई की जीत होती है। जो झूठ है झूठ ही रहेगा, अंधकार मिट जाएगा। प्रका-, प्रकाश जब वहां पर उदित होगा वहां पर अंधकार टिक नहीं सकता। यानी कि हम सबों के लिए यह संदेश है कि हम दुनिया के उस प्रवाह में बह के ना जाएं। दुनिया में क्या होता है, सौ में से नब्बे लोग हो सकते हैं बेईमान हैं, अ, अन्याय के रास्ते पर चलते हैं, अ, नफरत के रास्ते में चलते हैं, इस प्रकार की मानसिकता में चलते हैं। लेकिन हमें, हमें, अ, उस सच्चाई को सामने रखते हुए, उस प्रेम का दिया को जलाए रखते हुए आगे बढ़ने के लिए प्रभु ने हमें बुलाया है। इसलिए हम इस बात को समझें, एक अंधकार बड़े बड़े कमरे में एक छोटी मोमबत्ती जलाने पर भी बहुत फर्क आ सकता है। उसी प्रकार से भले ही सौ में से नब्बे लोग गलत रास्ते में चल रहे हो, अंधकार में संचालित हो, फिर भी एक व्यक्ति का वहां पर विश्वास रूपी, उस प्रेम रूपी, न्याय रूपी उस दिया को, सच्चाई रूपी दिया को जलाए रखने से बहुत फर्क आता है। इसलिए भाइयों बहनों, हम लोग निराश ना हो, निराश ना हो वर्तमान परिस्थितियों को देखकर। हम इस बात से बुलंद विश्वास के साथ आगे बढ़ें। आखिर जीत सच्चाई की होनी है और सच्चाई पर जो, अ, बना रहता है उसकी हार नहीं होगी। सच्चाई ना डूबती है ना हारती है, बल्कि हमेशा जीतती है। जो सच्चाई पर बना रहता है उसकी जीत है। इसलिए प्रभु की बात हमेशा हम याद रखें, सत्य तुम्हें आजाद कर देगा, सत्य तुम्हें आजाद कर देगा। वही मंत्र को हम अपने दिल में संजोए रखें, उसके अनुसार चलने का प्रयास करें। कहीं कहीं बाहर हमें दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है, दुख उठाना पड़ सकता है, कोई बात नहीं, लेकिन हम हारेंगे नहीं, हम जीतेंगे। जो सत्य बोलता है प्रभु के साथ बना रहता है, जो प्रभु के साथ बना रहता है अनंत जीवन का सुख भोगेगा। वही प्रभु हम सबों को आशीष दे, हम सबों को बरकत दे, अपने प्रेम से, अपने अनुग्रह से, अपने शांति से हम सबों को।